इसकार दोस्तों ग्वाफिस सभी का SK Smart Class के हैं बहुत बहुत नाम से से जानते हैं तो हम करणाटक की सकते हैं सारी के बारे मैं आज में कंपाने वालो हूं कि आप प्लीज हमारे प्लेख में जाके यानुपugen reh so सीरवाज आप प्रात कर सकते हैं और यह जो मैं 50-60 वीडियो इतिहास का बना रहा हूं नोडिस किजिएगा यह आप किसी भी आयोग पर इच्छा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्पूर होने वाला है इन लेक्चर को तैयार करके आप आसानी से पूर्चेश ठीश हो सबसे आखरी में तो इसकी भी बात करेंगे तो बात करते हैं ने बात करते हैं आट नेदरलन्ड के नाम से जानेगे ठीक है उसके बाद कोन आते हैं अंगरेज और फीर आते हैं आपके देनिस तो तो आज हम इनके के बारे में बहुत नहीं आत करना है कि अगर भारतती इतियास में इनका बहुत ज्यादा योगदान यानि कहने का मुल्ब यह कि इन्नों ने बहुत जादा कुछ किया नहीं इसलिए बहुत सारी tenka बारे में लिखती वह ठीक है तो इनके बारे में बहुत कुछ नहीं पढ़ना है कि वाले इनके क्या पढ़ना है हमीं ये देखना हैं कि बहुत में आगमन कब होता है 1616 में और इन्होंने अपनी दो ब्यापारी कोठियां खोली भारत में जो कि पहला है ट्रांकोबार यानि तमिलाड में और दूसरा इन्होंने खोला सेरामपुर जो कि पश्चिम मंगाल में तो याद रखिएगा आपको क्या याद रखना है कि इनकी ब् बार बार बता रहा हूं कि जो भी पुर्तिगाली भारत में आते हैं यह अपना पहले प्यापारी कोठी अस्थापित करते हैं क्योंकि वही एक जगह होता है जहां से वह अपने बस्तों का आयात निर्यात यानि खरीते और बेशते हैं ठीक है यह चीज़े थी होता क्या है 2745 में यह अपनी सारी ब्यापारी कोठी ओं को अंग्रेजों को बेच कर क्या कर गए वापस चले गए ठीक है तो यहीं से इनका भारत में उपनिवेश का अंत हो जाता है तो यहां से इनका बहुत ज़्यादा अगर देखें तो बहुत ज़्यादा महतपूर नहीं है यह सबसेошा सबसे आखरी आने वाले यूरोपी सबसे आखरी में अने वाले ठेखें कौन फ्रांसी बाइच अब दिए कहा जाता है कि दो अगर यह चाहते उसकते ना पर दो विए सफल्ट's ऐस या तो इनकी का टिके सपल्त तो इनकी सरकार का सबसे बड़ा कार यह था कि इन lonistori Cellar का कि सरकार कइंसाओं पूर्ड नियांतार था यह अगर कुई भी काम करते भार्त में अगर कोई काम करते हैं तो बिना अपनी government के आदेश से नहीं कर सकते थे उनसे बिना अनुमत के नहीं कर सकते थे जैसे अंगरेज थे तो मालीजे अंगरेज में रावर्ट कलाइव आया तो उसका जो preaching अगर भारतियों का दमन करना चाह, तो इसको इसके लिए अनुमत नहीं करता था तो यहां पैसा नहीं था फ्रांसी के लिए ये था कि इनको अपनी सरकार से क्या करना होता था नहीं कर सकते थे ना तो इसी وجए से क्या था कि इसके पर Bak इंका जो ध्यांन था ना वो भारत से जड़ाई अन्ने देशों पर भी था यानि यह भारत पर केंद्रित नहीं थे अन्ने देशों से मारिसास हो गए इसके लामा दोस्तों कई मलब इनके जो ध्यान मुख्षिता भारत पर ही नहीं था ठीक है तो इस बचान बढ़का तो जाहिर सी बात है अगर आप एच चीज पर ध्यान के इनका जो मलब कहा जाता है कि फ्रांसीसी भारत में तो काफी समय तक रहे लेकिन 1954 में 1954 तक जो हैं यह रहते हैं उसके बाद भारत से चले जाते हैं और इनके जो उपनिवेसवाद और किलेवां बंदी का जो अंत हुआ वो वांडिवास की युद्ध में हो गया वांडिवा पागे इतिहास पढ़ते हैं क्या होता है देखे दोस्तों अगर फ्रांसीसों की इतिहास इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि यह महत्थपोड है क्योंकि इनहीं के समय में करनाटा की युद्ध हुए जो पहला दो ते तरती और जो की बहुत ही महत्थपोड जो आपको जानना ब इते होती है ठीकिए उक्यान उसके बाद ऊप reconst how I stan pray और ऑनी ब्रक फरेंको कहरो भारत आया और उसी ने भारत में फ्रांसीसेथी युंकि पहली ब्यापारी कोटी खोली कहां सुरत में तो आपको अक नंबर तो तो और एक तयार हुए कि फ्रांसीसिथेंने पहली ब्यापा में पहली ब्यापारी कोठी कहां पर खोली सूरत में ठीक है तो यह चीजे तो सूरत में पांडी चरी के हमारे ढेश का इस्सा है पांडो चेरी के क्या की तो कुशन आप एक तयार हो गया कि की पांडो चेंदो क्या मार्टिन किस्ने क्या मार्टिन निया मार्टिन जो पांडुचेरी का अस्थापना करता है यही पांडुचेरी भी इतिहाट बिल्कुल आपको लेक्टर सुनना है यह नहीं होना वर बिल्कुल नहीं होना क्योंकि आप लेक्टर लार तक पढ़ेंगे तो आपको बहुत गाज़ा है ठीक है चलिए तो 1660 में कि संदी होती है तो यहां पर शोर संसतांवे में 1680 तर फ्रांटियों की應該 मार्टियों बीड़न के जिन देखेंगों कि मार्टियों का Shelby किस कि слож के यहां वहां कि डिखेंड़ेकर दीख्या बर्सक्ताइब अपनी बस्तियों को क्या किया था तो जाहिर सी बात है कि पांडुचेरी चुकि क्या था फ्रांसीजों का मुख्याला था वहीं पर फ्रांसीजों की बस्ती थी तो इसलिए मार्टिन को ही क्या माना जाता है वास्ति संस्थापन को माना जाता है फ्रांसीजी बस्तियों का ठी रहती है क्या होती है चंदनगर की जब अस्थापना होती है तो यह कार्द की अंग्रेजों ने क्या किया तो छोड़कर फ्रांसिश्यों की जितने रही चेतर थे उनको क्या कर दिया वापिस कर दिया लेकिन चंद अगर को वापिश नहीं कि अंग्रेजहों ने फ्रांसीसों के दूरा जो sarà जो है इश्फापित की गए थी उनको क्या किया उनको तो चंद सालो को पिर सभी वगश्टियों को छोड़ देता लेकिन चंद अगर को नहीं करता वापिस कर देता है ठीक है अब देखिए क्या होता है कि अब देखिए होता क्या है दोस्तों की सत्रा सो बीस देखिए सत्रा सो बीस तक तो फ्रांसीसी बिल्कु निस्क्री रहते हैं कुछ नहीं करते हैं लेकिन सत्रा सो बीस से सत्रा सो एक तालीस तक भारत में दो वारत में दो क्वासीabाननर रे吧 17 सूबीस से 14 तक भर्रत में दो व्रासी अर गवननर रजिए कौन कौन लीनो और डूमा लीनों और डूमा इनको कहा जाता है कि इन्हों ने फ्रासीसी सक्तियों को पुना स्थापित करने में यह लग गए थे और इननी के प्रियास त्हूंस्स मेंजेह बडिए-स्थे-स्षे में प्लमाली की तो के और फिर फिर 1749 में यह कर kommen के चाने अपनी वेर्पारी कोट्ष का और जो इनुझा देशची निल्मार किया या नहीं चलें सता आप समझेकड़ जो यह परत्व करनाटक होता है ना जिसको सेंट alarming का युद्ध क्यूं का यूं सेंड थौमे नामक जगहा पे हुआ था कब गए था सत्रासो च्छालिस से बीच इसलिए प्रथम करनाटक युद्ध को सेंड थौमे का युद्ध के नाम से भी जानते हैं तो दोस्तों कि प्रिष्टिभूम क्या थी कोई युद्ध ऐसे नहीं हो जाता उस युद्ध के किसी भी थे पूतिगाली भी थे और अंग्रेज बिटेन भी थे वहां पर यह सब यूरूपी देश ते तो यूरोप में दोस्तों क्या होता है कि उत्त्राधिकार के लिए और चिसको लेकर उप्रांस भी लड़ने लगए लगिसांजूँ जगडा कहां पर हो रहा था जग तो सोचिए जगड़ा जब यूरोप में हो रहा था तो उसका असर भारत में हो रहा था अब देखिए यूरोप की बात करें तो महां पे फ्रांस चुकि यूरोप में फ्रांस और बिटेन दोनों देश वहां पे हैं तो फ्रांसीसी और अंग्रेज दोनों भारत में क्या कर र लगा अंग्रेज और फ्रांस की फ्रांस की x kebich तो होता क्या है है था तो जब चमने बताना कि जब भारत में होती है सिर्फ 17 स्धोस्त में पोहची भारत में तो भारत में इसका प्रार्ण में तो हो गया इसका भी असर हो गया और इस việc फ्रांसिसी गवर्न नर क apple इप टाइज प्रांसिसी काउंड में व्सपोर हो ठीको इसी इसी की नेफ्ल में दोस्तों यूध करत करें अगर नेघा है ये था डूपले को हीट्व ही दोस्तो सहाइक संद्र का जमडदाता भी माना जाता ली को बिल जनदाता है अभी आगे बताओंगा अ क्रेड़िट सबसे पहले परयोग भ hasn Nharni क्रेड है दोस्तों को पता था भारत में फ्रांसीस सेना कमजोर है इसलिए दोस्तों क्या हुआ कि आपको पता है कि दच्छल भारत में फ्रांसीसों का मुख्याला था फांडुचेरी और यहां डूपले मुलाकात करता है। निकोलस मोर्स से मुलाकात करता है। यही से कुछ नेति करता है। कि भाईया, आप किसी भी प्रकार का यूद मत किरिएगा क्योंकि नहीं चाहते। हम युद्ध नहीं चाहते निकोलस मौरस से इसने क्या किया आग्रह किया लेकिन क्या किया कि है कि इधर निकोलस मौर्ण की सायता के लिए कैप्टर बरनन आता जो कि अंग्रेश था ये नौसिना के साथ भारत पहुचा जब निकोलस मोर्स को ये पता चला कि भीया हम डूपले की बात क्यूं माने क्योंकि हमारी साहता के लिए तो कैप्टर बरनल आ चुका है हम तो मजबूत हो चुके हैं तो इसलिए इसकी क्या किया इसकी प्रार्थना को अस्विकार कर दिय इसकी प्रास्व क्या कर दिया आस्विकार कर दिया मना करते कि या। एसा कुछ बात हम आपका नहीं मानें गे क्योंकि इसको लगाना कि हम मजबूत हैं और हम इसी का फायदा उठाएंगे और होता क्या दोस्तों जो करनाटए का पर्थम यूध होता है इसका जो ततकालिक कार यही था क्यून परनन्द फ्रांसी सी बेड़ो को अपने कपजे में कर लिया कॉन बनन ने कर लिया को क्या अपने कबजिय में कल लिया ठीक है तो जब क хл invest उसी वह तुरण तुरूलर द्धम को अस्विकार कर देता है कि यह ऐसा कुछ नहीं होगा ठीक है अब देखिए क्या होता है तो यही जो कैप्टन अगर आप से पूछा जाया कि करनाटक का पर्थम यूद का ततकालिक काल क्या था तो आप बताओ कि कैप्टन बननर द्वारा फ्रांसीसी बेले को कपजे में कर लेना यही करनाटक के यूद्धिका जो पहला यूद होता है इसका ततकालिक काल माना जाता है ठीक है और इसलिए दोस्तों निकोलस मुष्ट ने क्या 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 पत्र को नकार भी दिया अब देखिए डूपले था दूपले क्या था दूड़दर्सी था बड़ा इकूटन उड़दिन तो डूपले जो है इन्से मुलाकात करता अद।ध्ञाता है और इसको समझाता है कि देखिया आप आप से मैं बिंटी करता हूं कि आप अपने राज में किसे डूपले? इस से कहता है नुर्दिन से कि आप अपने राज में कोई भी युद्ध्मत होने अगर युद होता है तो आप अंग्रेजों की सहायता मत करिएगा और अगर युद में हम मदरास को जीते हैं तो मदरास मैं आपको वापिस कर दूँगा यह बात यह कहता है ठीक है और दोस्तों देखिए यही यही चुकी देखिए इसलिए इसको सहायक संधिका प्रयोग किय मैं आपकी बात मान लेता हूं ठीक है और इसने अंग्रेजों को युद्ध करने से क्या कर दिया मना कर दिया क्स को टाइम मिल गया कि सको 은ग कि को पने इसको इसको पता था कि युद्ध कभी भी जो सकता है अंग्रेज क्योंकि थे बड़े आ जाता है ना तो ये क्या करते हैं ये दोनों मिलकर ये दोनों मिलकर क्या करते हैं ये दोनों मिलकर लाबुडोने और डूपले मदरास पर कबजा कर लेते हैं क्या कर लेते हैं मदरास पर कबजा कर लेते हैं ठीक है तो यही होता है दोस्तों और उसके बाद दोस्तों यहां पर जब ये कबजा कर लेते हैं तो देखे होता क्या है लाबुडोने लाबुडोने क्या करता है लाबुडोने जो था उसने मतलब क्या किया ये कभी नहीं चाहता था चुकि दूप ले तो कभी नहीं चाहता था कि मदरास को वापिस करें क्योंकि जब मदरास पर कबजा कर ल लेकर मदरास को वापिस कर दिया चार लाग पॉंट फिर होती लेकर क्या करती है मदरास को वापिस कर दिया और यही होता है दोस्तों यहां से फिर से डूपले क्या होता है निरास हो जाता है कि भी यह इतना मिनहत करके तो हमने कबजा किया अब यह महाराज पैसे लेकर वाप करने के बाद मतलब लाबुडों ने मतलब क्या किया मदरास को फिंसे मतलब चाल लाख पॉंड वापिस फिर होती लेकर जब मदरास से वापिस जा रहा था तो दोस्तों होता क्या है कि उसी समय डूपले ने क्या किया मदरास पर फिंसे कबजा कर दिया और मदरास पर क्या कर लिया फिंसे कबजा कर लिया उसको फिंसे कबजा कर लिया और इसने कलाइब को कहा जाता है कलाइब को बंदी भी बना लिया रॉबर्ट कलाइब क्यों कि उस समय था इसने इसको क्या कर अन्वरुदीन उसको लगता है गुस्सा कि मतलब एक तो ये मेरे पास प्रार्थना लेकर आया मैंने इसकी बात माना भी और उल्टे इसने क्या कर दिया मेरी बात को ही मान कर मतलब ये उसने मेरे पर सेंट थोपे और इस युद्ध में डूपले जो है विजय होता है डूपले का मदरास पर कब्जा हो जाता है लेकिन दोस्तों होता क्या है कि यह युद्ध पूरी तरह से इस युद्ध के जो समाप्ति होती है वह संधी से होती है और इस संधी होती है बहुता हैए युद्ध दोनों में युद्ध दो रहा था तो उसी के तहट मद्रास को क्या कर दिया हम्रास ऑपता है मदरास अंग्रेजों को दे दिया जाता है तो देखिए यही रीजन था कि डूपले जो था वो फिंसे नाराज हो गया वो फिंसे नाराज होगा कि इतनी मेनत करके मैंने क्योंकि मदरास को देना ही नहीं चाहता था और जब मदरास को देना ही नहीं चाहता था तो जाहिर सी ब नहीं है जाए दिन तक चलता नहीं है ठीक है तो और इसलिए दोस्तों होता क्या है कि अगर ये अंग्रेजियों को मिल गया वापस मिल गया क्या मदरास और रेखी था उधर उत्तर अमेरिका का एक अस्थान ता लूइस बर्ड जो फ्रांसीसियों को मिल गया जानी अगर ये संदी कहां पर होता है यूरोप में होता है और जिससे ब्ल सोचा कि इतना मेहनत करके हमने मदरास पर कपजा किया मदरास को दे दिया इतना असानी से औरसके सिर्फ मेत करनाइध की का करनाइध का दूसरा यूद्ध होता है ठिक है चलिए तो बात करते हैं करनाइध के दूती यूद्ध हो गो जो कि 1749-144 की बीच होता है 1749-144 की बीच होता है दिखे दोस्तों अब जब करनाटक का पहला युद्ध समाप्त हो जाता है एक संधी से एला सापल की संधी से तो उसके बाद तो ऐसा है नहीं कि डूपले भले नारास्त है लेकिन अब क्या वो बीच में जाके खुद क्या कर क्या वो जाके तुरंत युद्ध करना सुरू कर देगा नहीं अब उसको एक बहाना चाहिए था कि कि किसी तरह से मदरास पर फिंसे कब जाकर नहीं फिर से युद्ध हो तो बहाना कैसे मिला उसको देखे होता क्या है किसका जो मेन कार्ण था वो हैधराबाद में एक उत्त युद्ध का कार था कि हैदराबाद में भारत में हैदराबाद में उत्तरा धिकारी के लिए संगर चल लाता अच्छा संगर किसके किसके भी चल लाता देखिए होता क्या दोस्तों कि निजाम आसिप जहां की मृत्ति हो जाती है निजाम आसिप जहां की मृत्ति हो जाती है त इसका पौत्र कर भांजा भी दिया है यह भी क्या करता है। कौन मुजफर-वत करता है ही संगर्ष होता है। दीज सुती है कंता जो समा और वहाद चलता है। तो इधर मुझफफर जंग मुझफफर जंग और नासिर जंग के बीच होता है और दूसरी और करनाटक में चंदा सहाब अनवरद्दीन के बीच होता है ठीक है अब देखिए अब डूपले को मिल गया वहाना तो डूपले ने क्या किया मुझफफर जंग इधर इधर करनाटक के नवाव और यहां पे हो रहा था लेकिन दोस्तों इसमें अंग्रेज और डूपले कैसे आ गया क्योंकि दूपले को तो बहाना चाहिए था ना कि मुझे मदरास पर कब जा करना है किसी तरह से मैं युद्ध करूं और यही बहाना इसको यहां पे मिल गया तो जब डूपले ने इसको जब मुझफर जंग और चंदाशाब को डूपले का सायोग पराप्ठ हुगा तो इधर नासिर जंग और अनुरत दिन को भी अंग्रेज सबढ़ और मुझअफर जंग को दूपले चंदाशाव और मुझवफर जंग ने मिलकर 17ический 70 कि किस philanthropy आमबूर के युद्ध में ए तीनों ने मिलकर अनौरद दिन की किया करदी अनौरद दिन की क्या तिया कर दी और जब इसकी हत्या कर दी तो तो फिर करनाटक का यानि हत्या करने के बाद क्या करता है करनाटक का नवाब किसको बना दिया गया चंदा साहब को बना दिया गया ठीक है चंदा साहब को बना दिया गया ठीक तो करनाटक का नया नवाब चंदा साहब तो बन जाते हैं ठीक अब एक बचा एक विवाद तो दूसरा था किदर हैदराबाद में जो नासिर जंग और मुझफर जंग के वीच तो इस ने क्या किया डूपले ने इसी की बाथ क्या होता है कि मुझफर जंग की सहायता के लिए कुछ फ्रांसील को भीज़ा क्यों मुझफर जहाता करो लेकिन ये जो अदिकारी थे ना ये न सभगतhaft देकर ओनकी अधिकार्यों को अपनी तरह मिल लिया और नासर जंग के नासर जंग की मुद्दब क्या कर दिया नासर जंग की मतलब हत्य कर्वा दिया तो जम नासर जंग की हत्या कर दी गई तो इधर क्याओ क ROB गलता सी हूरותeth कि प्रांसीत जग को घीच को हैडराबाद का नवाव बना दिया ठीक है ध्यान समझे का देखिए पहले बात को फ़ना है का बीवाद सुलच गया बचा किया हैदराबाद का मैटर बचा था तो हैदराबाद में किसके किसके बीच हो रहा था तो मैंने बताया कि हैदराबाद में जो मैटर चल लाता वो मुझफर जंग और नासिर जंग के भी चल लाता तो इसने क्या किया डूपले ने मुझफर जंग की सहायता के लिए किसको बेजा मुझद देखिए फिसे समझे इस पॉइंट को किसने मुझफर जंग की सहायता के लिए डूपले को क्या करे गुर्पल कि कुछ अधिकारियों को रिस्वत दिया और अपने तरह मिला लिया और अपनी तरह मिला लिया तो नासिर जंग के अधिकारियों द्वारा ही नासिर जंग की क्या कर दी हत्या कर वादी क्या कर दी हत्या कर वादी और जब उसकी हत्या हो गई तो हैदराबाद का नॉप किसको का सयोग कर रहा था एक तरफ चंदा साब बन गया उधर मुझफर जंग को बना दिया तो दोना तरफ डूपले की जीत हुई लेकिन दोस्तों यही नहीं अब देखिए अब जो डूपले था यह मुझफर जंग की हत्या करवाना चाहता था और इसने हत्या के लिए क्या किया बुसी को बेजा और जब यह बुसी को बेजता है तो जो कि क्या था डूपले का सेना पती था तो जब बुसी मुझफर जंग के साथ जा रहा था ना तो बुसी ने मुझफर जंग की हत्या कर दी तो क्या किया बुसी ने जो है मुझफर जंग के भाई सलावत जंग इसको ह अब पूरे दचिर भारत पर डूपले का ही अधिकार था किस समय दोस्तो एक उंग्रिजी जनरल त happened मदरास में भेजा गया जिसका नाम थामस सांडर्स इसको मदरास में भेजा गया और थामस सांडर्स ने क्या क्या डूपले दौरा जो यह किश्ड़ा पर घिरड़ा जाता इसको अस्फल कर दिया क्या कर दिया अस्फल कर दिया अब डूपले फिर क्या था आरकाट के तरफ ब पर क्या करो कभजा करो ठीक है यह चीजे उसने बता दी तो होता क्या है कि रावर्ट क्लाइब सांडर्स दोनों ने मिलकर क्या किया आर कार्ट पर अपना घेर डाला तो दोनों ने मिलकर जब वहां पर घेर डाला तो तिरपन दिन बाकिसकी रावर्ट कलाइब को टो यहीं से डूपले को फिल से पीछे अपड़ा कि भीजा ये असान नहीं है लेकिन इधर क्या था दूस्तों फ्रांची की सरकार जो थी न वह डूपले की हरकदों से परष्टान होकर क्या किया दूपले को वापिस बुला Até crazy कि आधा है बहुकर्त सक्क्तियों को जिसे न्हीं स्थापित करें लेकिन जब अरकार इसकी हरकत से परिशान हो गया तो उसने क्या कर दिया भारत में इसको वापिस बुला लिया अब जब यह वापिस चला गया तो जाहिर सी बात है होता क्या अब यहीं से फ्राउंसी सक्क्तियों का पूरी तरह से रोक लग जाता है यानि अब इनकी कोई हर्कत से नहीं होती है जिसकी वैसे टान हो ठीक है तो यहां पर एक संदि होती है संदी होती है आलिया जब गोडेय वह आता भारत सतरąц inv Main यूरोपि एक दूसरे को वापस कर देगा वो किस संदी से समाफ होता है पांडिचेरी की संदी से तो करनाटा का पहला यूद्ध हमने देखा किस संदी के समाप्त होता है यूरोप में हुए एला सापल की संदी से करनाटा को दुत्ती यूद की संदी समाप्त होता है पांडी चेरी की संदी से जिसमें क्या होता है दोनों यूरोपी देश एक दूसरे को बिजे छेत क्या कर देंगे वापिस कर देंगे और ये फ समझेगा सुरुवात क्या होती है सब्सक्राइब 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 पराजित किया और जिससे संपूर बंगाल पर क्या हो जाता है कप्जा हो जाता है क्या हो जाता है कप्जा हो जाता है जब कप्जा जब कप्जा हो जाता है तो अंग्रेजों के प्रभुत को कम करने के लिए फ्रांसिस उने क्या किया काउंट डी लाली को भेजा कि जाओ भया वह जो कर रहे हैं उसको रोको उनके जो मतलब हैं क्या कर रहे हैं उनके उनका जो इस ने 1798 सब्सक्राइब करने मधराज की तरह एंगड मदरास की तरफ बढ़ता ऑर मदरास की तरफ डोस्तों यह भरता है नो मदरास की तरफ बढ़ता है तो हो पाएज दिमिस्त को इसने वापस बोला बुसी जो कहां पे था मद्रास में था इसने बुसी को या ऐधराबास से वापिस बूला बुस्ती कहां था हैदराबाद में था कहां पे था हैदराबाद में बुस्ती था तो इसने हैदराबाद से बुस्ती को बुला लिया कि चलो भईया हम मदरास की तरफ चलते हैं अब इसी ने सबसे बड़ी इसने गलती की क्यों क्यों क्योंकि इसने हैदराबाद से इसको बु लाली के साथ तो हैदराबाद तो रह गया खाली जब वह रह गया खाली तो इन्हों ने क्या किया इन्हों ने अंग्रेजों ने वहाँ अपनी कुछ सेनाओं को हैदराबाद बुला लिया और जहां पर हैदराबाद के नवाब ने अंग्रेजों की साहता भी कर दी यानि इसक कि बुस्ती का पूरा वर्चस था तो वह तो यानि फ्रांसिसों का जो थोड़ा बहुत अर्वर्चस तो बचा था वह खतम हो गया है यही किया इसने जो मतरास बुला लिया बुस्ती को अपने साथ ठीक है तो इसकी अनपस्थिती का लाप किसको मिला अंग्रेज ओक मिला और आयर कूट के बीच वांडिवास का युद्ध होता है तो वांडिवास का युद्ध होता है जिसमें फ्रांसिसी क्या हो गए प्राजित हो गए तो मैंने आपको बताया कि वांडिवास का जो युद्ध होता है उसको करनाटक के तिरती युद्ध के नाम से भी हम जानते हैं ठीक है और दोस्तों इसी युद्ध के बाद से फ्रांसीसी उपनिवेस का अंत हो गया यानि इनके ब्यापार की पूरी तरह से समापती हो गई ठीक है तो ये पूरी तरह से क्या हो गए इनका अंत हो गया उपनिवेस्वाद मैंने बताया कि ब्यापार तो कर सकते थे लेक 1924 में फ्रांसीशी भारत छोड़र कर क्या हो जाते यह वापस चले जाते बारत छोड़र वापस चले जाते हैं 1904 नहीं तो दोस्तों यह था फ्रांसीशीती सीजों का इति रिषद का नाटरॉ defining एप कर अला कुश्छन geen जो不 딱 में luc लेक्चर में पढ़ाया हूं जितना टॉपिक पढ़ाया हूं उन सारे टॉपिक से जुड़े एक कुश्चन भी लेके आऊंगा तो उस कुश्चन यानि पहले त्योरी पढ़िए उसके बाद कुश्चन को त्यार कर लिए तो आपके त्यारी काभी बेहतर से हो जाएगी ठीक